हाँ हेलो बच्चों, पिछले वीडियो में हम ऑप्टिक्स में प्रकाशिकी में गोलीय दर्पण व प्रकाश के परावर्तन की चर्चा कर रहे थे। प्रकाश के परावर्तन में दो नियम आपको बताया था। पहले में आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। और दूसरा स्नेल का नियम बताया था, आपतन कोण की ज्या और परावर्तन की कोण की ज्या बराबर होती है, sine I equal sine R. आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि गोलीय दर्पण द्वारा प्रतिबिंबों का बनना। यहाँ गोलीय दर्पण द्वारा प्रतिबिंबों के बनने में दो तरह के प्रतिबिंब बनते हैं। जैसे वस्तु अगर विस्तारित है या बिंदुवत है तो उनके प्रतिबिंब ठीक बनते हैं एक ही तरह। जो बिंदु बिंब है उसका बिंदुवत प्रतिबिंब बनेगा, जो विस्तारित है उसका विस्तारित प्रतिबिंब बनेगा। सर्वप्रथम यहाँ हम विस्तारित बिंब का प्रतिबिंब बनने के लिए किरण आरेख द्वारा आपको समझा रहे हैं। इस प्रतिबिंब में विस्तारित और बिंदु बिंब का प्रतिबिंब बनता है। Image of standard and point object. First of all I explain here standard object. अवतल और उत्तल दर्पण के यहाँ आठ फिगर रे डायग्राम किरण आरेख आपको दिया गया है। सर्वप्रथम हम अवतल दर्पण को बता रहे हैं कि वस्तु कहाँ पर रखी जाएगी और प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा। पहले फिगर में देखिए, यम यम डैश यह अवतल दर्पण है। यहाँ बिंदु पी ध्रुव पोल को दर्शाता है, पी ध्रुव है, एफ फोकस है, सी जो है सेंटर ऑफ कर्वेचर है। पहले फिगर में वस्तु जब अनंत पर हो, वस्तु जब अनंत पर हो तो जैसा कि आप जानते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो प्रकाश की किरण आएगी वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही वापस होती है, इसके बारे में हम बता चुके हैं। और जो किरण आरेख फोकस से होकर आती है वह मुख्य अक्ष के समांतर पुनः क्या होती है, परावर्तित हो जाती है। परावर्तन के नियम में आपको बताया जा चुका है। तो यहाँ वस्तु जो है जब अनंत पर होगी तो उसका प्रतिबिंब वास्तविक कैसा बनेगा? वास्तविक उल्टा वस्तु से बहुत छोटा, वस्तु से बहुत छोटा और फोकस पर बनेगा। दूसरे फिगर में वस्तु जब सेंटर ऑफ कर्वेचर वक्रता केंद्र और अनंत के बीच में, सी क्या है? सेंटर ऑफ कर्वेचर, अनंत के बीच में वस्तु वो प्लेस्ड है, यहाँ स्थित है। इसकी इमेज जो है प्रतिबिंब आपको सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के मध्य बनती हुई प्रतीत होगी जो है। यह वास्तविक प्रतिबिंब ए भी होगा, उल्टा वास्तविक होगा और एफ तथा सी के बीच बनेगा, वस्तु से छोटा होगा। कैसा होगा? वास्तविक उल्टा वस्तु से छोटा, वस्तु से छोटा एफ और सी के मध्य बनेगा। तीसरे फिगर में जब वस्तु सी पर हो, अर्थात वक्रता केंद्र पर, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर, तो इसका प्रतिबिंब भी उल्टा वास्तविक वस्तु के बराबर और सी पर ही बनेगा। कहां बनेगा? वक्रता केंद्र पर ही बनेगा। वास्तविक उल्टा वस्तु के बराबर, वास्तविक उल्टा वस्तु के बराबर और सी पर बनेगा। चौथा फिगर, चौथे में यहाँ है चौथा फिगर, वस्तु जो है सी और एफ के बीच है। कहाँ है? सी और एफ के बीच है। इसका प्रतिबिंब वक्रता केंद्र के बाहर यानी सी और अनंत के बीच वस्तु से बड़ा बन रहा है। कैसा बनेगा? वास्तविक उल्टा वस्तु से बड़ा सेंटर ऑफ कर्वेचर सी और अनंत के बीच बनेगा। पांचवें फिगर में वस्तु कहां पर है आप देख रहे हैं, वस्तु फोकस पर है। कहां पर है? फोकस पर। इसका प्रतिबिंब जो है अनंत पर बनेगा। वास्तविक उल्टा वस्तु से बहुत बड़ा और अनंत पर बनेगा। वास्तविक उल्टा वस्तु से बहुत बड़ा अनंत पर बनेगा। और यहां छठा फिगर है। छठे फिगर में वस्तु एफ तथा पी के बीच है, फोकस और मुख्य अक्ष यानी ध्रुव। मुख्य अक्ष पर देखिए सी एफ पी है, C centre of curvature, F focus, P pole है। तो यहां वस्तु जो है फोकस और ध्रुव के बीच में है। इसका प्रतिबिंब आभासी बनेगा, सीधा बनेगा, वस्तु से बड़ा और दर्पण के पीछे। देख रहे हैं यहां पर जो है बना हुआ है। कैसा बनेगा? आभासी, सीधा, वस्तु से बड़ा और दर्पण के दर्पण के पीछे बनेगा। यह छह किरण आरेख अवतल दर्पण कॉनकेव मिरर से संबंधित है। ये छह किरण आरेख आपको तैयार हो जाएंगे तो आगे इमेज में प्रतिबिंबों के बनने, बनाने और समझने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन उत्तल दर्पण द्वारा, कॉन्वेक्स मिरर द्वारा केवल दो किरण आरेख हैं। जैसे पहला फिगर यहां दिया है हमने और दूसरा यहां दिया है। पहला दिया है जब वस्तु अनंत पर हो तो उसका प्रतिबिंब देख रहे हैं यहां पीछे बन रहा है, जिधर से प्रकाश की किरण आएगी अवतल में देखा कि सब जो है प्रतिबिंब सीधा बन रहे थे और दर्पण के सामने बन रहे थे, लेकिन यहां दर्पण के पीछे बनेगा अवतल में जो है, उत्तल में, नॉट अवतल, उत्तल में पीछे आभासी बनेगा। तो यहां उत्तल दर्पण में, कॉन्वेक्स मिरर में जब वस्तु अनंत पर होगा तो इसका प्रतिबिंब आभासी सीधा वस्तु से बहुत छोटा फोकस पर बनेगा। दूसरे चित्र में वस्तु कहीं भी स्थित हो, दर्पण के सामने कहीं भी स्थित हो तो उसका भी प्रतिबिंब आभासी सीधा वस्तु से छोटा ध्रुव और फोकस के बीच बनेगा। कैसा बनेगा? आभासी सीधा वस्तु से छोटा P और F के बीच बनेगा। समझ में आ गया? अतः हम आपसे आशा करेंगे कि छह दो आठ किरण आरेख जो छह जो है अवतल दर्पण के हैं और दो उत्तल दर्पण के हैं, इनको बार बार आप बना करके अभ्यास करेंगे। इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम आपको जो है बिंदु बिंब का प्रतिबिंब कैसे बनेगा हम उसको समझाएँगे।